प्रियुकू प्रेंट्स वेलकम सगें तो निफ्टी आनिसस व्हाइं प्रेण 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 प्राइएं अज़ प्रेस् तो दोसंग फीटवेश मिनुट्वेच गोंड सुल्ड पच्ट गचिछ गीएज प्रेंड रहें लास्ट वीख वने देखा एक निफ्टी इंडेक तेजी दिखा रहा है लेकिन एक लेवल के पास यह हर्डल फेस कर रहा है फ्राइडे को कभी चॉपी मार्केट था एक फ्लाइट नोट के साथ ट्रेडिंग हमें देखने को मिली आज के निफ्टी में इंट्राडे लेवल से हो सकते हैं उसको इडिन्टिफाइड करेंगे नया वीक शूर हो रहा है पहला ट्रेडिंग सेशन है तो जैसे कि फ्राइडे के प्लान के अकॉर्डिंग हमारा ब्रेकाउट लेवल बन रहा था 11,235 और ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था 11,167 यह 5-minute का निफ्टी इंडेक्स का चाहट है निफ्टी इंडेक्स ओपन ही होते हुए ब्रेकडाउन लेवल के ऊपर ओपन हुआ और तुरंद एक दो मिनिट में इसने फर्स कार्गेट के पास यहां पर एक्जैक्ट सपोर्ट लेके यहां से फिर से पूल बैक हुआ था और पूरा दिन बार एक चौपी मार्केट था एक रेंजबाउंड ट्रेडिंग यहां पर देखने को मिली कोई भी यहां पर ओपर्टुनिटी नहीं थी तो जैसे कि हमने प्री प्लान बनाया था मार्केट शुरू होने से पहले ट्रेडिंग का तो इसके अकॉर्डिंग य देखे तो नाजडेक भी एक चौपी नेस के साथ ट्रेड कर रहा था हला कि बंद होते हुए 97 पॉइंट के गिरावट के साथ बंद हुआ यहरोपियन मार्केट भी देखे तो कासा वहां पर एक मिला जोला कारोबार देखने को मिला एशिया ही बाजार आज ओपन हो चुके में दिखाएगे दाव फीचर देखे तो 60 पॉइंट के समय बड़त दिखा रहा है तो SJS निफ्टी और दाव फीचर के मद्दे नजार यहां पर हलकी सी बड़त निफ्टी इंडिस में भी देखने को में सकती है चल्दे निफ्टी के चार्ट के ऊपर वीकली चार्ट से इ पहला दिन है विक अप तो मंतली चार्ट में भी क्या लेवल बन रहे है रेजिस्टेंस और सपोर्ट के यह भी देखना कापी ज़रूरी है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह जो मार्च का लेक लंबा लॉंगेस बेरिश कैंडल स्टीक है इसका हाय और लो अभी तक प्र यह जो बेरिश कैंडल का हाय है यह आप देख सकते हैं यहां पर यह सपोर्ट टेस्ट कर रहा है तो इसी तरह से अभी अगर यहां से फिर से एक बार टूर्ट साउथ की तरफ मूह आता है तो फर्स सपोर्ट इमीजेट एट एस पर मंतली चार्ट ट्वेंटी एमेका होगा जो कि अभी अराउंड 10,800 के पास आ रहा है राउंड 10,800 के पास सपोर्ट है और उपर यह जो बेरिश कैंडल का हाय है यह आराउंड 10,433 के पास है तो 11,400 एक हर्डल यहां पर हमें तेखने को मिल सकता है इस रेंज में हो सकता है यह ट्रेड करें इस 11,400 और नीचे 10,800 के बेरिश कैंडल का हाय जो है यह ब्रेक होता हुआ आमें निजर आ सकता है तो आस पर मंतली चार्ट नीचे 10,800 का फोर्ट इमिजे इस स्ट्रॉंग सपोर्ट होगा यह था मंतली चार्ट के सीनारियो चलते है विकली चार्ट में जैसे के हमने फीबरहसी एक्स्टेंशन को अगर आप हमें कई दिनों से फोलो कर रहे तो लास्ट थ्री वीक्स आप देख सकते हैं इसी लेवल के पास ही हर्डल फेस कर रहा है इसके ऊपर लोज होने के बाद सस्तेंग नहीं कर रहा है तो नीचे एस पर विकली चार्ट फर्स्ट सपोर्ट अंडर्ड एमे का रहा है अगर हम पास्ट को देखे तो जैसे कि हम यहां पर इस जोन में आने के बाद एक कंसॉलिडेशन मार्केट में देखने को बिलता है कई सारे वीक से इस लेवल के आसपास निफ्टी इंडेक्स ट्रेड करता है तो अभी तीन वीक हो चुक है यह उपर जाने के कोशिश कर रह तो जैसे कि पास्ट में देख रहे हैं कई सार वीक यहां पर एक फ्लाट के साथ निफ्टी इंडेक्स निए इस लेवल इस जोन में डेडिंग होते हुए हम देखा था तो अगर यह जो अपर बैंड को अगर यह ब्रेक करेगा तो निफ्टी इंडेक्स में यह से आँमें मिल सकती है जो मंदली चैट में हमने देखा कि स्ट्रॉंग वियरिश केंडल स्टिक का हाई उसी लेवल के पास हा रहा था तो यह जो सोन है इसका प्रेक आउट अगर मिलता है तो ही निफ्टी इंडेल्स में हमें यहां से और जबर्दस्तेजी कंटीनू होते हुए दिखाई नहीं दे सकते है तो यह था विकली और डेएक टास का सिनरियो इस समय चलते है डेली चाट में डेली चाट की अगर हम बात करे आओ यहां पर या ओपर जाते आप देख सेटे यह लास्ट कुछ six,七 दिन पहले यहां से एक सेलिंग प्रेशर आया था जबर जबर सेलिंग प्रेशर उसके बाद लोगर हाई लोगर लोगर बने दे तो 11,300 के बाद जो हमने मंतली चैट में देखा 11,400 के पास वो बेरिश केंडल का हाय आ रहा है तो उस जोन में निफ्टी इंडेक्स यहां पर हर प्रेश कर सकता है और नीचे आस पर डेली चैट 11,000 एक साइकोलोजिकल अभी बैरियर होगा इमीजेट सकोर्ट होगा 11,000 का और उसके बाद 10,800 और 750 का सपोर्ट जोंग तो यह ता डेली विकली और मंदली चैट का सेनारियो इचलते हैं 60 मिनिट की चैट में इंट्रादी अगर यह जो इस पर फिर से थर्स डेकों भी यह पर रिजिस्न्स फेस किया तो यह जो लिवल है यहां पर फ्रिज्टन फेस कर रहे हैं n fp- blush अगर हम इसके झाळ देखें तो लेवल को खोूंपाशन 2,000 को जिदिय कूंफशर। 248 को comfortably अगर break करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर buy position बना सकते है और तभी हमारा first target होगा 11,281 यह हमारा first target होगा और second target होगा 11,296 यह हमारा second target होगा और अगर nifty index towards south की तरफ move करता है तो फिर से एक बार यह जो inside bar trading बना है आरली चार्ट में तो इसका यह जो low है यह green candle का जो low है 11,186 यह अगर break होता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहाँ पर short position बना सकते है और तभी हमारा first target होगा 20 EMA जहां पर इसने continuous फ्राइडे के दिन support test किया था यानि 11,169 यह हमारा first target होगा और second target होगा 11,153 यह हमारा second target होगा तो अगर आपको यह वीडियो analysis अच्छा लगाओ तो please hit the like button, share करें, comment करें आपकी दोस्तों के साथ भी इस YouTube channel को जरूर share करें तो थैंक्यू वेरी मच और अपन करते हैं तो आपको हमारी जो इंट्राडे प्रीमियम मेंबर्शिप हो आपको absolutely free में मिल सकते हैं उसके लिए आपको करना के है just apply here के उपर click करना है तो जैसे यह web page open होगा तो आपके यह पर details आपको enter करना है तो online process शुरू हो जाएगी एक दिम में account open हो सकता है अगर आपके documents ready है तो account open होने के बाद आपका client ID है वो आपको हमें इस number पे call करके confirm करना है ताकि हम आपको intraday premium membership में add कर सके तो यह एक चोटा intro था trading fab के बारे में